सब्सक्राइब कीजिए techno vikrant Channel को और बेल आइकन बजाइए, ऑल कीजिए लेटेस्ट अपडेट वीडियो देखने के लिए।
हेलो दोस्तों, techno vikrant में आप सभी का स्वागत है। सो फाइनली Realme वालों ने अपने Realme Narzo 60 Pro के अंदर Realme UI 5.0 based on Android 14 का open beta update rolling out करना स्टार्ट कर दिया है। और इस अपडेट को मैंने अपने डिवाइस के ऊपर अपडेट करके इसका जो टेस्टिंग है पूरी तरह से कंप्लीट कर लिया है। और इस वीडियो में मैं इस अपडेट का फुल रिव्यू देने वाला हूं दोस्तों, जिसमें आपको कौन-कौन से न्यू फीचर्स देखने को मिलता है, कौन से बग्स फिक्स हुए हैं, साथ ही इसका बैटरी परफॉर्मेंस किस टाइप से देखने को मिलता है, इसका गेम परफॉर्मेंस किस टाइप से देखने को मिलता है, इसके अलावा और क्या कुछ न्यू चेंजेस देखने को मिलता है। तो यहाँ पर मैं स्टेप बाय स्टेप सारे कुछ बताने वाला हूँ दोस्तों, तो इसके लिए वीडियो में लास्ट तक बने रहिएगा। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। अब यहाँ पर फीचर्स बग्स वगैरह के बारे में बात करने से पहले यहाँ पर हम डिवाइस डिटेल चेकआउट कर लेते हैं। उसके लिए हम चलते हैं सेटिंग के अंदर नीचे की साइड अबाउट डिवाइस में। यहाँ पर आप देखेंगे आपको Realme UI 5.0 के साथ बीटा वर्जन देखने को मिलता है और Realme Narzo 60 Pro का मॉडल नंबर RMX 3771 देखने को मिलता है। बात की जाए इस अपडेट के बेसिक इंफॉर्मेशन की, तो यहाँ पर आप चेकआउट करेंगे आपको 14.0.0.91 ब्रैकेट में EX01 करके न्यू अपडेट देखने को मिलता है। और इस अपडेट का जो साइज है 151.68 MB का है और ये आपको Realme UI 5.0 based on Android 14 के अपडेट के साथ बीटा अपडेट देखने को मिल जाता है। बात की जाए इस अपडेट के बाद इसके एंड्रॉयड सिक्योरिटी पैच की, तो यहाँ पर आप चेकआउट करेंगे आपको Android 14 के अपडेट के साथ फिफ्थ दिसंबर 2023 का latest enhance Android system security देखने को मिलता है। ये सिक्योरिटी पैच दोस्तों इससे पहले वाले अपडेट में भी देखने को मिल रहा था। यहाँ पर कम से कम जनवरी का सिक्योरिटी पैच देना था। इसके अलावा बात की जाए अगले चेंज की, तो सिस्टम के अंदर यहाँ पर सिस्टम में जो भी छोटे मोटे नॉन इशू थे, बग्स वगैरह देखने को मिलता था, उसको यहाँ पर फिक्स करके पूरे के पूरे सिस्टम स्टेबिलिटी और साथ ही सिस्टम परफॉर्मेंस को ऑप्टिमाइज एंड इम्प्रूव किया है, जिससे कि आपको और भी बेटर एक्सपीरियंस देखने को मिलता है इस अपडेट के साथ। साथ ही दोस्तों यहाँ पर जो डायनामिक कंप्यूटिंग इंजन है उसको और भी इम्प्रूव और स्टेबल किया है, जिससे कि जो battery life, speed, apps opening closing, animation, stability वगैरह जो है आपको और भी बेटर एक्सपीरियंस के साथ यूज करने को मिलता है। साथ ही दोस्तों किसी किसी यूजर को अर्ली एक्सेस अपडेट में काफी ज्यादा लैगिंग इशू, शेकिंग इशू देखने को मिलता था, तो उसको इस अपडेट के साथ फिक्स करके बेटर कर दिया है, जिससे कि आपको और भी बेटर एक्सपीरियंस के साथ यूज करने को मिलता है।
इसके अलावा बात की जाए अगले चेंजेस की तो वो आपको मिलता है दोस्तों सेटिंग के अंदर, वॉलपेपर एंड स्टाइल के अंदर, थीम्स के अंदर। यहाँ पर दोस्तों पहले बाय डिफॉल्ट दो ही थीम देखने को मिलता था, लेकिन दोस्तों अब आपको तीसरा थीम देखने को मिल जाता है जिसका नाम देखेंगे यहाँ पर एक्वेटिक डिजाइन करके न्यू थीम देखने को मिलता है, जिसे आप अप्लाई करेंगे तो आप देखेंगे आपको काफी कूल लुक देखने को मिल रहा है। यहाँ पर सारे के सारे ऐप्स का जो आइकन्स है वो आपको स्क्वायर में देखने को मिलता है। पहले दोस्तों अगर आप डिफॉल्ट थीम भी अप्लाई करते थे तो कुछ कुछ ऐप्स स्क्वायर में देखने को मिलता था, कुछ आपको सर्कल में देखने को मिलता था, लेकिन इस थीम को अप्लाई करेंगे तो आपको काफी कूल लुक के साथ यहाँ पर सभी ऐप्स जो है सर्कल में एक ही समान देखने को मिल जाता है। तो यहाँ पर आपको एक्वेटिक डिजाइन के साथ न्यू थीम देखने को मिल जाता है। इसके अलावा बात की जाए अगले चेंज की तो वो आपको मिलता है दोस्तों सेटिंग के अंदर, वॉलपेपर एंड स्टाइल के अंदर, फॉन्ट्स के अंदर। यहाँ पर दोस्तों कुछ कुछ फॉन्ट्स को सेलेक्ट करने के बाद अप्लाई करते थे तो कुछ कुछ जगहों में फॉन्ट जो है प्रॉपर वे में डिस्प्ले नहीं होता था, शो नहीं होता था, तो उस प्रॉब्लम को यहाँ पर फिक्स करके ऑप्टिमाइज करके बेटर कर दिया है। अब दोस्तों फॉन्ट अप्लाई करते हैं तो आपको प्रॉपर वे में सभी जगह में फॉन्ट जो है डिस्प्ले होता है। इसके अलावा बात की जाए बग फिक्सेस की तो यहाँ पर दोस्तों कुछ कुछ यूजर का फर्स्ट और सेकेंड ट्रायल वर्जन में जो स्क्रीन ऑफ के टाइम फिंगरप्रिंट का जो आइकन था वो प्रॉपर वे में विजिबल नहीं होता था, शो नहीं होता था, जिसकी वजह से फोन अनलॉकिंग में प्रॉब्लम फेस करना पड़ता था। साथ ही दोस्तों कुछ कुछ सिचुएशन में फिंगरप्रिंट को प्रॉपर वे में रिकॉग्नाइज नहीं करता था, तो उस प्रॉब्लम को इस अपडेट के साथ फिक्स करके बेटर कर दिया है, जिससे कि अब आपको फिंगरप्रिंट जो है स्क्रीन ऑफ में प्रॉपर वे में काफी फास्ट शो होता है, विजिबल होता है और साथ ही बेटर फिंगरप्रिंट रिकॉग्नाइज देखने को मिलता है, जिसकी वजह से अनलॉकिंग जो है आपको और भी स्मूथ और स्टेबल देखने को मिलता है, जिससे कि जो फोन अनलॉकिंग आपको और भी स्मूथ और फास्ट देखने को मिलता है। इसके अलावा बात की जाए अगले बग फिक्सेस की तो वो आपको मिलता है दोस्तों कलर्स के ऑप्शन के अंदर। इस बग्स के बारे में दोस्तों मैंने पहले भी वीडियो बनाकर बताया था कि अगर आप कोई से भी वॉलपेपर वगैरह चेंज करते हैं तो कुछ कुछ सिचुएशन में अगर आप कलर्स को डिफॉल्ट में सेट किए रहते हैं और वॉलपेपर वगैरह चेंज करते हैं तो कुछ कुछ सिचुएशन में जो वॉलपेपर का कलर रहता है उस कलर में नोटिफिकेशन पैनल का आइकन का कलर और सेटिंग के आइकन का कलर वगैरह जो है चेंज हो जाता था। कलर ऑप्शन को डिफॉल्ट में सेट किए रहते हैं उसके बाद भी आई मीन की वॉलपेपर कलर में शिफ्ट हो जाता था। तो उस प्रॉब्लम को इस अपडेट के साथ फिक्स करके बेटर कर दिया है। अभी दोस्तों आप कोई से भी वॉलपेपर वगैरह चेंज करते हैं और डिफॉल्ट में कलर रहता है तो वो प्रॉपर वे में डिफॉल्ट में ही रहता है, कोई भी कलर शिफ्टिंग का प्रॉब्लम नहीं होता है।
साथ ही दोस्तों कलर चेंज करने के टाइम पर जो सेटिंग में आइकन्स के अंदर छोटे छोटे पिक्चर डायग्राम बना हुआ है वो कलर्स में ही फुल फिल हो जाता था, डायग्राम प्रॉपर वे में शो नहीं होता था और कुछ कुछ आइकन्स में ही देखने को मिलता था। तो उस प्रॉब्लम को भी इस अपडेट के साथ फिक्स करके बेटर कर दिया है। अब दोस्तों आप कलर चेंज करते हैं, चाहे वॉलपेपर कलर हो या डिफॉल्ट कलर वगैरह हो, तो आपको प्रॉपर वे में सेटिंग के आइकन के अंदर छोटे छोटे डायग्राम और पिक्चर बना हुआ है वो प्रॉपर वे में शो होता है, विजिबल होता है, कलर्स के साथ मिक्स नहीं होता है। तो उस प्रॉब्लम को यहाँ पर फिक्स कर दिया है। इसके अलावा बात की जाए अगले चेंजेस की, तो वो आपको मिलता है दोस्तों सेटिंग के अंदर नीचे की साइड स्पेशल फीचर्स के अंदर स्मार्ट साइड बार के अंदर स्मार्ट फंक्शन का इस फीचर्स को ऑन करते हैं तो दोस्तों आपको बैकग्राउंड स्ट्रीमिंग का फीचर्स देखने को मिल जाता है। अगर दोस्तों इस फीचर्स को ऑन करके यूट्यूब वीडियो वगैरह देखते हैं तो यहाँ पर आप देखेंगे स्मार्ट साइड बार में आपको बैकग्राउंड स्ट्रीम का फीचर्स देखने को मिल जाता है, जिसके थ्रू दोस्तों आप वीडियो प्ले करते हैं और बैकग्राउंड स्ट्रीम को क्लिक करते हैं तो यहाँ पर आप देखेंगे आपका यूट्यूब जो है बैकग्राउंड में प्ले हो रहा है। और ये फीचर्स दोस्तों Oppo वालों ने यहाँ पर ऑफिशियली रिमूव करने का अनाउंसमेंट कर दिया है, लेकिन अभी तक ये फीचर्स देखने को मिल रहा है, जबकि फर्स्ट ट्रायल वर्जन और सेकंड ट्रायल वर्जन में ये शो नहीं हो रहा था, लेकिन बीटा अपडेट के बाद देखने को मिल रहा है। मैं भी दोस्तों Oppo वालों ने रिमूव करने का अनाउंसमेंट किया है, तो हो सकता है बाद में रियलमी वाले भी इसको रिमूव कर दे, लेकिन अभी फिलहाल यहाँ पर आप बैकग्राउंड स्ट्रीम यूज कर सकते हैं। इसके अलावा बात की जाए अगले चेंजेस की, तो इस अपडेट के बाद दोस्तों अगर आप लॉक स्क्रीन करते हैं तो यहाँ पर जो लॉक स्क्रीन में क्लॉक देखने को मिलता है वो पहले से थोड़ा बड़ा साइज में देखने को मिलता है। पहले दोस्तों थोड़ा छोटा में देखने को मिलता था, लेकिन बीटा अपडेट के बाद यहाँ पर थोड़ा बड़ा देखने को मिल रहा है। प्रीवियस अपडेट से कंपेयर करें तो यहाँ पर इस अपडेट के बाद लॉक स्क्रीन में आपको थोड़ा बड़ा क्लॉक देखने को मिल जाता है। इसके अलावा बात की जाए अगले चेंज की, तो वो आपको मिलता है दोस्तों सेटिंग के अंदर नीचे की साइड एडिशनल सेटिंग के अंदर जाएंगे तो यहाँ पर आप गौर से देखेंगे दोस्तों पूरे एडिशनल सेटिंग में गेट रिकमेंडेशन का सबसे बड़ा मुसीबत जो है उसको यहाँ पर से रिमूव कर दिया है। अगर दोस्तों गेट रिकमेंडेशन फीचर्स ऑन रहता था तो काफी सारे एड्स वगैरह देखने को मिल रहा था, जिसको बीटा अपडेट के बाद यहाँ पर से फाइनली रिमूव कर दिया है। अभी यहाँ पर सबसे बड़ा मुसीबत जो है शो नहीं हो रहा है गेट रिकमेंडेशन वाला, तो ये काफी अच्छा न्यू चेंजेस देखने को मिल जाता है। ये गेट रिकमेंडेशन वाला फीचर्स रिमूव हुआ है, वो केवल मेरे बस में हुआ है कि आपके में भी हुआ है दोस्तों, आप मुझे कमेंट करके जरूर बताइएगा।
इसके अलावा बात की जाए अगले चेंज की तो वो आपको मिलता है दोस्तों सेटिंग के अंदर, नीचे की साइड एडिशनल सेटिंग के अंदर ही स्क्रीन रिकॉर्डिंग में जाएंगे तो यहाँ पर आपको इंडिकेटर लोकेशन का ऑप्शन देखने को मिल जाता है। इसमें आपको स्टेटस बार और फ्लोटिंग विंडो का ऑप्शन देखने को मिलता है। अगर दोस्तों आप स्टेटस बार वाले को सेलेक्ट करके रखते हैं और जैसे ही स्क्रीन रिकॉर्डिंग करते हैं तो यहाँ पर आप देखेंगे ऊपर में आपको डायनामिक डॉट के रूप में देखने को मिल रहा है, जिसे आप क्लिक करेंगे तो कुछ इस टाइप से आपको शो होता है। और अगर दोस्तों आप फ्लोटिंग विंडो वाले को सेलेक्ट करते हैं तो आपको ओल्ड वाला आई मीन की छोटा सा फ्लोटिंग विंडो के रूप में स्क्रीन रिकॉर्डिंग का टैब जो है देखने को मिलता है, कुछ इस टाइप से आपको ओल्ड वाला ही देखने को मिल जाता है। तो यहाँ पर आपको दो ऑप्शन सेलेक्ट करने को मिल जाता है इंडिकेटर लोकेशन का। ये दोस्तों फर्स्ट और सेकंड अर्ली एक्सेस अपडेट में देखने को नहीं मिल रहा था, जिसे इस अपडेट के साथ ऐड कर दिया है। इसके अलावा बात की जाए अगले चेंज की तो वो आपको मिलता है दोस्तों सेटिंग के अंदर, नीचे की साइड स्पेशल फीचर्स के अंदर यहाँ पर सबसे नीचे में देखेंगे आपको छोटा सा किड्स मोड का ऑप्शन देखने को मिलता है। यहाँ पर दोस्तों किड्स मोड में जाने के लिए प्रोसेस जो है सेम देखने को मिलता है, लेकिन दोस्तों यहाँ पर प्रोसेस का जो इंटरफेस है उसको यहाँ पर चेंज कर दिया है। इसके अलावा बात की जाए अगले चेंज की तो अगर दोस्तों आप चार्जिंग वगैरह करते हैं तो जो चार्जिंग एनिमेशन है उसको यहाँ पर और भी ऑप्टिमाइज करके बेटर कर दिया है। कुछ कुछ सिचुएशन में दोस्तों चार्जिंग एनिमेशन शो नहीं होता था, प्रॉपर वे में एनिमेशन जो है वर्क नहीं करता था, तो यहाँ पर उसको ऑप्टिमाइज करके इम्प्रूव कर दिया है, जिससे कि अब आपको बेटर चार्जिंग एनिमेशन एक्सपीरियंस देखने को मिलता है। इसके अलावा बात की जाए बग्स की तो वो आपको मिलता है दोस्तों रिसेंट टास्क में। अगर दोस्तों आप बहुत सारे ऐप्स को ओपन करके रखते हैं और जैसे ही रिसेंट टास्क को क्लिक करके जैसे ही लेफ्ट या राइट स्वैप करते हैं तो यहाँ पर आप देखेंगे जो ऐप्स का आइकन नीचे में शो हो रहा है उसको अगर आप स्वैप करते हैं तो केवल आइकन बस स्वैप हो रहा है और बड़ा सा ऐप्स का कट आउट दिख रहा है, वो स्वैप नहीं हो रहा है। और अगर आप कट आउट को स्वैप करते हैं तो आप देखेंगे नीचे में जो आइकन है वो स्वैप नहीं हो रहा है। तो कुछ इस टाइप से बग्स देखने को मिलता है दोस्तों। और ये बग्स दोस्तों कुछ कुछ सिचुएशन में कुछ कुछ टाइम पर ही देखने को मिल रहा है, हर टाइम देखने को नहीं मिलता है। तो ये एक बग्स देखने को मिल जाता है, आप देख सकते हैं। एंड गाइस बात की जाए इस अपडेट के बाद इसके बैटरी परफॉर्मेंस की, उसके लिए हम चलते हैं सेटिंग के अंदर, नीचे की साइड बैटरी के अंदर। यहाँ पर आप देखेंगे दोस्तों इसका जो बैटरी परफॉर्मेंस है वो पहले से काफी बेटर देखने को मिलता है। पहले दोस्तों अर्ली एक्सेस अपडेट में काफी ज्यादा बैटरी ड्रेनिंग, ओवर हीटिंग, साथ ही स्लो चार्जिंग इशू देखने को मिलता था। तो उन सभी प्रॉब्लम को यहाँ पर फिक्स करके बेटर कर दिया है, जिससे कि अब आपको better battery backup, battery usage देखने को मिलता है। साथ ही दोस्तों जो ओवर हीटिंग का प्रॉब्लम था वो भी यहाँ पर काफी कम हो चुका है। यहाँ पर अर्ली एक्सेस से काफी बेटर बैटरी बैकअप देखने को मिल रहा है। लेकिन अभी भी दोस्तों यहाँ पर बैटरी ड्रेनिंग और हीटिंग इशू देखने को मिल रहा है, बट ट्रायल वर्जन से यहाँ पर बेटर देखने को मिल रहा है।
साथ ही दोस्तों चार्जिंग स्पीड स्लो था, उसको यहाँ पर प्रॉपर वे में कर दिया है। यहाँ पर आपको बेटर चार्जिंग स्पीड देखने को मिलता है। एंड गाइस बात की जाए इस अपडेट के बाद इसके गेम परफॉर्मेंस की, तो यहाँ पर दोस्तों गेम परफॉर्मेंस जो है काफी बेटर देखने को मिल रहा है। यहाँ पर दोस्तों ट्रायल वर्जन में काफी ज्यादा lagging issue, jitter issue, frame drop issue वगैरह देखने को मिलता था, उसको यहाँ पर फिक्स करके बेटर कर दिया है। लेकिन दोस्तों अगर आप ज्यादा टाइम तक गेम खेलते हैं तो आपको अभी भी frame drop issue, lagging issue और बीच-बीच में जीटर इशू देखने को मिलता है। लेकिन ट्रायल वर्जन से यहाँ पर काफी बेटर गेम प्ले देखने को मिल जाता है। साथ ही दोस्तों अगर आप ज्यादा टाइम तक गेम खेलते हैं तो आपको ओवर हीटिंग और काफी फास्ट बैटरी ड्रेनिंग का प्रॉब्लम फेस करना पड़ता है। अब दोस्तों बात करें Realme के सिस्टम एप्लीकेशन अपडेट की, तो यहाँ पर दोस्तों उसके लिए मैंने वीडियो के डिस्क्रिप्शन में अपने Telegram Channel का लिंक जो है ऐड कर दिया है। आप वहां पर जाकर अपने सिस्टम एप्लीकेशन को अपडेट कर सकते हैं। यहाँ पर आपको Realme UI 4.0 and Realme UI 5.0 का काफी सारे सिस्टम एप्लीकेशन अपडेट देखने को मिल जाएगा। लेकिन दोस्तों अगर आप Realme UI 5.0 का सिस्टम एप्लीकेशन अपडेट करेंगे तो आप केयरफुली इंस्टॉल कीजिएगा, हो सकता है आपको एप्स क्रैशिंग इशू वगैरह देखने को मिल जाए, तो आप केयरफुली आप अपने रिस्क में इंस्टॉल कीजिएगा। तो ये रहा दोस्तों इस अपडेट का फुल रिव्यू। दोस्तों ये अपडेट आपको मिला है कि नहीं मिला है, और अगर मिला है तो कौन-कौन से न्यू फीचर्स और बग्स देखने को मिले, आप मुझे कमेंट करके जरूर बताइएगा। तो इतना ही था दोस्तों इस वीडियो में। वीडियो पसंद आया होगा तो लाइक शेयर सब्सक्राइब करना ना भूले। मिलते हैं हम नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए good bye and take care दोस्तों।